Hello friends, welcome back to my channel. इस वीडियो में अम्ब्रेला Gown की कटिंग और stitching करना बताएंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैंने फोर मीटर का ब्रोकेट फैब्रिक लिया है। अब इसको ओपन करेंगे और टू लेयर में फोल्ड कर लेंगे। फैब्रिक को टू लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये ओपन साइड है और इसकी दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। अब हम इसको फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। इसमें से Gown के टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। ये ओपन साइड है और फोर लेयर में है, दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। Gown के टॉप पार्ट की लेंथ फिफ्टीन इंच ले लेंगे, एक इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे मार्जिन के लिए, तो सिक्सटीन इंच पर मार्किंग कर लेंगे। दूसरी साइड भी सिक्सटीन इंच पर मार्किंग करेंगे। दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ से इसकी कटिंग करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is इसकी कटिंग करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। फोल्डेड साइड से शोल्डर सेवन इंच पर मार्किंग करेंगे। आर्मोल सेवन पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग करेंगे और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। दो इंच आगे की तरफ बढ़ाएंगे। कॉर्नर पर वन इंच पर मार्किंग करेंगे और बैक आर्मोल की मार्किंग कर लेंगे राउंड शेप में। अब फ्रंट आर्मोल की मार्किंग करेंगे। अंदर की तरफ हाफ इंच पर मार्किंग करेंगे और इस तरीके से मिला देंगे। ये बैक वाला आर्मोल है और ये फ्रंट वाला आर्मोल है। अब यहीं से फिटिंग की मार्किंग करेंगे। जैसे फिटिंग है थर्टी सिक्स इंच तो उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो नाइन इंच आएगा। नाइन इंच पर फिटिंग की मार्किंग करेंगे। अब कमर की फिटिंग की एट इंच पर मार्किंग करेंगे। दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब मार्जिन की मार्किंग करेंगे। मार्किंग पर टेप रखेंगे और टू इंच पर मार्जिन की मार्किंग कर लेंगे। दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब शोल्डर की ओपन साइड से हाफ इंच पर मार्किंग करेंगे। नेक विड्थ थ्री इंच पर मार्किंग करेंगे। दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक क्रॉस लाइन ड्रॉ कर लेंगे। Gown के टॉप पार्ट की मार्किंग कंप्लीट कर ली है। अब एज it is इसकी कटिंग करेंगे। पहले बैक वाले आर्मोल से इसकी कटिंग करेंगे, बाद में फ्रंट वाले पार्ट को अलग करेंगे और उसकी आर्मोल से कटिंग कर देंगे।
एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। मार्जिन वाली मार्किंग से कटिंग करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is इसकी कटिंग करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब शोल्डर साइड से इसकी कटिंग करेंगे। सेंटर में कट लगाएंगे। बॉटम साइड भी सेंटर में कट लगाएंगे। अब इसको ओपन करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो Gown के दोनों पार्ट की एक साथ कटिंग कर ली है। अब इसमें से फ्रंट वाले पार्ट को अलग करेंगे। फ्रंट पार्ट को सेंटर से फोल्ड कर लेंगे। अब इसके आर्म होल की कटिंग करेंगे। मार्किंग ऑलरेडी कर रखी है, बस एज it is इसकी कटिंग कर देंगे। अब स्लीव्स की कटिंग करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये ओपन साइड है और फोर लेयर में है और दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। स्लीव्स की लेंथ फिफ्टीन इंच ले ली है, एक इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए, तो सिक्सटीन इंच पर मार्किंग करेंगे। दूसरी साइड भी स्लीव्स की लेंथ सिक्सटीन इंच पर मार्किंग करेंगे। दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ से इसकी कटिंग करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is इसकी कटिंग करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। स्लीव्स की विड्थ इलेवन इंच ले ली है। ओपन साइड से थ्री इंच पर मार्किंग करेंगे और स्लीव्स के आर्म होल की शेप दे देंगे। अब बॉटम साइड मार्किंग करेंगे। सिक्स इंच पर मार्किंग करेंगे। एक इंच एक्स्ट्रा ले लिया मार्जिन के लिए, सेवन इंच पर मार्किंग कर ली है। अब दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। स्लीव्स की मार्किंग कंप्लीट कर ली है। अब एज it is इसकी कटिंग करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is इसकी कटिंग करेंगे। अब दूसरी मार्किंग से इसकी कटिंग करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। सेंटर में कट लगाएंगे। दूसरी साइड भी सेंटर में कट लगाएंगे। अब इसको ओपन करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया था तो इसमें से दोनों स्लीव्स के एक साथ कटिंग कर ली है। अब बचे हुए फैब्रिक को टू लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये ओपन साइड है और दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। अब इसमें से ये वाला कॉर्नर उठाएंगे और ट्रायंगल की शेप में फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से फैब्रिक को फोल्ड करेंगे।
फैब्रिक को ट्रायंगल की शेप में फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये ओपन साइड है और फोर लेयर में है। दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। Gown के बॉटम पार्ट के ऊपर टॉप पार्ट सेट करेंगे। फोल्डेड साइड फोल्डेड वाला पार्ट रखेंगे। बॉटम पार्ट के ऊपर टॉप पार्ट दोनों साइड से सेट करेंगे और इसके दोनों साइड मार्किंग कर लेंगे। बॉटम पार्ट के ऊपर दोनों साइड मार्किंग कर ली है। अब कॉर्नर पर टेप रखेंगे और मार्किंग तक इसकी लेंथ 14 इंच है। कॉर्नर पर टेप को फिक्स रखेंगे और राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। अब सारे पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। मार्किंग कर ली है। अब इस मार्किंग पर टेप रखेंगे और Gown के बॉटम पार्ट की लेंथ 39 इंच पर मार्किंग कर लेंगे। मार्किंग पर टेप रखते जाएंगे और लेंथ 39 इंच पर मार्किंग करते जाएंगे। इससे Gown की लेंथ चारों तरफ से बराबर रहेगी, कहीं से भी छोटी बड़ी नहीं होगी। इसी तरीके से सारी मार्किंग कर लेंगे। Gown के बॉटम साइड मार्किंग कर ली है। अब सारे पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और लाइन ड्रॉ कर लेंगे। Gown के बॉटम पार्ट की दोनों मार्किंग कर ली है। अब मार्जिन की मार्किंग करेंगे। अब बॉटम मार्किंग पर टेप रखेंगे। मार्जिन की मार्किंग टू इंच पर मार्किंग कर लेंगे। मार्किंग पर टेप रखते जाएंगे और टू इंच पर मार्किंग करते जाएंगे। चारों तरफ सेम मार्किंग करेंगे। टू इंच पर मार्जिन की मार्किंग कर ली है। अब सारे पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इसको stitching करते टाइम अंदर की तरफ फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। Gown के बॉटम पार्ट की मार्किंग कंप्लीट कर ली है। अब इसकी कटिंग करेंगे। पहले यहाँ से इसकी कटिंग करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is इसकी कटिंग करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब मार्जिन वाली मार्किंग से इसकी कटिंग करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is इसकी कटिंग करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब इसको ओपन करेंगे।
फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था। Gown के बॉटम के दोनों पार्ट की एक साथ कटिंग कर ली है। अब फ्रंट नेक की कटिंग करेंगे। नेक विड्थ थ्री इंच पर मार्किंग ऑलरेडी कर रखी थी। नेक लेंथ 5.5 इंच पर मार्किंग करेंगे। एक बॉक्स बनाएंगे और नेक की राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। अब यहाँ से इसकी कटिंग करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is इसकी कटिंग करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब इसको ओपन करेंगे। Gown के फ्रंट नेक की कटिंग कर ली है। बैक नेक की कटिंग करेंगे। फोल्डेड साइड से सेम थ्री इंच पर मार्किंग करेंगे। लेंथ 2.5 इंच पर मार्किंग करेंगे। एक बॉक्स बनाएंगे और नेक की राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। अब एज it is इसकी कटिंग करेंगे। अब Gown के इनर की कटिंग करेंगे। मैंने 3.5 मीटर का सिल्क का इनर फैब्रिक लिया है। पहले इसमें से टॉप पार्ट की कटिंग कर लेंगे। फैब्रिक को टू लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये ओपन साइड है और दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। अब इसको फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। इसका एक साइड फोल्डेड साइड है और दूसरी साइड ओपन साइड है। अब इसके ऊपर Gown के मेन फैब्रिक का टॉप पार्ट का बैक वाला पार्ट रखेंगे, फोल्डेड साइड फोल्डेड वाला पार्ट रखेंगे। अब मेन फैब्रिक के साइड से मार्किंग कर लेंगे। जैसे मेन फैब्रिक की कटिंग कर रखी है एज it is इसकी मार्किंग कर लेंगे चारों तरफ से। अगर आप बिगनर्स हैं तो पहले आप इसको पिनअप कर लें, बाद में इसकी मार्किंग करें, फिर इसकी कटिंग कर दें। दोनों पार्ट के इनर की कटिंग कर ली है क्योंकि फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था। अब बॉटम इनर की कटिंग करेंगे। फैब्रिक को टू लेयर में फोल्ड कर लिया है, एक साइड फोल्डेड साइड और दूसरी साइड ओपन साइड है और ट्रायंगल की शेप में फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। यहाँ से ओपन साइड और दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। अब इसके ऊपर Gown के मेन फैब्रिक को रखेंगे। फोल्डेड साइड फोल्डेड वाला पार्ट रख लिया है। अब इसके यहाँ से इसकी सेम मार्किंग कर लेंगे और बॉटम साइड से दो इंच कम मार्किंग करेंगे। ऊपर से मार्किंग कर ली है, ऊपर से सेम मार्किंग कर ली है और अब बॉटम साइड से इसकी मार्किंग करेंगे। बॉटम साइड से दो इंच कम मार्किंग कर ली है। अब मेन फैब्रिक को हटा लेंगे और दोनों साइड से इसकी कटिंग कर ली है। अब इसको ओपन करेंगे और बॉटम साइड में ये ज्वाइंट लगेगा, stitching करते टाइम इसको अटैच कर लेंगे। अब Gown के टॉप पार्ट को राइट साइड से रखेंगे, इसके ऊपर इनर फैब्रिक को रखेंगे, चारों तरफ से सेट कर लेंगे। पहले नेक के ऊपर सिलाई लगाएंगे, हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। दूसरे पार्ट के नेक पर भी सिलाई लगा लेंगे। फ्रंट वाले नेक पर सिलाई लगा ली है। अब इसमें छोटे-छोटे कट्स लगाएंगे जिससे नेक इजीली फोल्ड हो जाएगा फिनिशिंग के साथ। अब इनर को दूसरी साइड टर्न कर लेंगे। अब नेक के ऊपर फिनिशिंग के साथ राइट साइड सिलाई लगा लेंगे। सेम तरीके से बैक नेक पर भी सिलाई लगाएंगे और शोल्डर पर और साइड में इस पे सिलाई लगाएंगे और इनर अटैच कर लेंगे। बैक नेक की राइट साइड भी सिलाई लगाएंगे और साइड में भी सिलाई लगा लेंगे और इनर अटैच कर लेंगे फिनिशिंग के साथ। नेक पर फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा लिया है और साइड में भी सिलाई लगा लिया है और इसके ऊपर इनर अटैच कर लिया है। Gown के टॉप पार्ट को राइट साइड से रख लिया है। अब इसके ऊपर बैक वाले पार्ट को रखेंगे। दोनों पार्ट को एक दूसरे की राइट साइड फेस करते हुए रखेंगे। दोनों के शोल्डर पर हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा देंगे। दोनों शोल्डर पर सिलाई लगा ली है फिनिशिंग के साथ। Gown के टॉप को अटैच कर लिया है। अब Gown के बॉटम पार्ट को रेडी करेंगे। Gown के बॉटम पार्ट में जॉइंट लगाना है। पहले जॉइंट वाले पार्ट को एक दूसरे की राइट साइड फेस करते हुए रखेंगे। अब इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। सेम तरीके से इसके दूसरे पार्ट में भी जॉइंट लगाएंगे और सिलाई लगा लेंगे। जॉइंट पार्ट को और Gown वाले पार्ट को दोनों को एक दूसरे की साइड रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे। Gown के मेन फैब्रिक पर जॉइंट लगा लिया है। इनर फैब्रिक के दोनों पार्ट में भी जॉइंट लगा लिया है फिनिशिंग के साथ। Gown के बॉटम पार्ट को उल्टी साइड से रख लिया है। अब इसके ऊपर इनर फैब्रिक को रखेंगे, चारों तरफ से सेट कर लेंगे और इसके ऊपर हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा देंगे। सेम तरीके से दूसरे पार्ट, सेम तरीके से Gown के बॉटम पार्ट के दूसरे पार्ट पर भी सिलाई लगाएंगे और इनर अटैच कर लेंगे। Gown के बॉटम पार्ट पर इनर अटैच कर लिया और सिलाई लगा ली है फिनिशिंग के साथ। सेम तरीके से दूसरे पार्ट पर भी इनर अटैच कर लिया है। अब इसका सेंटर पॉइंट निकालेंगे, दोनों कॉर्नर को मिला लेंगे और सेंटर में कट लगाएंगे। दूसरे पार्ट में भी सेंटर में कट लगा लेंगे। अब टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच कर लेंगे। Gown के टॉप पार्ट के सेंटर में भी कट लगाएंगे। अब इसके दूसरे पार्ट में भी कट लगा लेंगे। अब Gown के टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच कर लेंगे। दोनों पार्ट को एक दूसरे की राइट साइड फेस करते हुए रखेंगे। सेंटर को सेंटर से मिलाएंगे और दोनों साइड हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। सेम तरीके से Gown के दूसरे पार्ट के टॉप और बॉटम को भी अटैच करेंगे और सिलाई लगा लेंगे। Gown के टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच करके सिलाई लगा ली है। बैक वाले पार्ट के टॉप और बॉटम को भी अटैच कर लिया है। अब Gown के दोनों साइड फिटिंग की मार्किंग कर लेंगे। Gown को उल्टी साइड से रखेंगे और दोनों साइड फिटिंग की मार्किंग कर लेंगे। Gown के दोनों साइड फिटिंग की मार्किंग कर ली है और दोनों साइड एज it is सिलाई लगा देंगे। Gown के दोनों साइड फिटिंग की सिलाइयाँ लगा दी है। अब Gown को बॉटम साइड से फोल्ड कर लेंगे। पहले इनर को फोल्ड करेंगे, पहले हाफ इंच फोल्ड करेंगे, उसके बाद एक इंच फोल्ड कर लेंगे।
चारों तरफ से इनर के फैब्रिक को इसी तरीके से फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। Gown के इनर फैब्रिक को बॉटम साइड से फोल्ड करके सिलाई लगा दी है। अब Gown के मेन फैब्रिक को फोल्ड कर लेंगे। पहले वन इंच फोल्ड करेंगे, उसके बाद टू इंच फोल्ड कर लेंगे चारों तरफ से। चारों तरफ से इसी तरीके से फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। मैंने पहले इसके ऊपर मार्किंग कर रखी है, वहीं से सिलाई लगानी है। Gown को बॉटम साइड से फोल्ड करके फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा ली। अब Gown के ऊपर स्लीव्स अटैच कर लेंगे। पहले स्लीव्स को रेडी करेंगे। पहले स्लीव्स को बॉटम साइड से फोल्ड करेंगे, पहले हाफ इंच फोल्ड करेंगे, उसके बाद वन इंच फोल्ड कर लेंगे, इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। स्लीव्स के बॉटम साइड सिलाई लगा ली है। अब इसको सेंटर से फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। पहले मार्किंग कर लिया है, अब एज it is इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। दोनों स्लीव्स के ऊपर फिटिंग की सिलाइयाँ लगा ली है और स्लीव्स को राइट साइड से फोल्ड कर लिया है। अब इसको Gown पर अटैच कर लेंगे। Gown को उल्टी साइड से फोल्ड कर लिया है और स्लीव्स को राइट साइड से फोल्ड कर लिया है। स्लीव्स को आर्मोल साइड से Gown के अंदर की साइड डाल लेंगे। सेंटर को सेंटर से मिलाएंगे। स्लीव्स पर और Gown के आर्मोल पर हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा लेंगे और स्लीव्स को अटैच कर लेंगे। सेम तरीके से दूसरे वाले स्लीव्स को भी अटैच कर लेंगे। स्लीव्स को Gown के अंदर डालेंगे, सेंटर को सेंटर से मिलाएंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। Gown पर दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिया है फिनिशिंग के साथ और फाइनली Gown बन के रेडी हो गया है। फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप किसी भी साइज़ के Gown की कटिंग और stitching कर सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। उसके बाद अगर आपको कहीं पर भी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूंगी। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना और साइड में बने हुए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, जिससे जब भी मैं अपनी वीडियो डालूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। Thank you so much.